हुआ है गाइज वेलकम बैक ट्यानल लाइफ ओफ मारवाडी मॉमी तो स्वागत है आपका लाइफ ओफ मारवाडी मॉमी के च्वैनल पर कैसे हैं आप लोग आइफ अच्छे होंगे अपनी तवियत का ध्यान रखेगा कोरोना का ध्यान रखेगा सेफ रहे और लॉगडाउं फुल चुका है बट फिर भी ध्यान रखेए फुल सरकार में छूट दिये बट कोरोना ने अभी तक आप लोगों को छूट नहीं दिये त तो इस बात का ध्यान रखेए और आज मेरी सारी जो भी डीप क्लीनिंग घर का पूरा हर एक चीज वाश किया है वही सारी चीजें हैं जो मैं आपको किसा शेयर कर रहे हूं तो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मेरी तब्वेत हैं तो इसलिए थोड़ा अपडेट मेहीं कर पा रही हूं अपनी चीजों को बट जब भी मुझे थोड़ा सा टाइम मिलेगा और मुझे एक्टिवनेस आजाईगी में बाडी में और मुझे जब भी लगेगा कि नहीं आज मैं ओक्यों हूं वीडियो बनाना चाहिए तब म और मेरा हॉस्पीटर बैग जो भी मैंने रैडी किया है वो सारी चीजे में आप लोग के साथ शेयर करोंगी तो बने रहीएगा मेरे चैनल पर जल्द आपको बहुत सारी चीजे देखने को मिलेगी और बस अभी खाने की तयाली कर रही हूं खाना बनाना है तो बस फटा फ झाल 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 तो यह मेरा रूम है जो कि बंद ही पड़ा रहता है क्योंकि हम है घड़ में सिर्फ दो जने और रूम हैच है हाल है तीन और हम लोग फर्स्ट फ्लोर में रहते हैं जैकिन फ्लोर बंद ही रहता है बटाश पूरी डीप क्लीनिंग हो रही है पूरी तुलाई झाल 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 क्योंकि बाद में मैं शायद नहीं कर पाऊं दुलाई वगेरे क्योंकि मेरे काइम नजबिक आ गया है और बैक पेन वगेरे बहुत जादा होने लगा है मुझे पांच छे दिन से अबलब यह वह सब्सक्तिव एक्स्ट्रेम लेवल पे मुझे बैक पेन हो रहा है बहुत ज हुआ है कि सब रूम बंद रहते हैं कोई भी रूम अभी यूज में नहीं है नीचे का फ्लोर ही हमारा यूज में आता है यह देखिए एक्चुली यहां पे अभी पूरा कांच लगाना बाकी है एक्चुली घर में काम अभी बहुत बाकी फरनीचर पूरा इनकंप्लीट है जो की मेरी डिलेवरी के चक्कर में डिले कर दिया था मेरे फादर इनलो ने कि जब मैं फ्री हो जाओं में भी अगर से हम लग जाएंगे इस एरिया पर और यह पैक हो जाएगा फिर यहां पर जो पीजन स्थे को गंदगी फैलाते हैं वो नहीं फैलाएंगे यह एक दिन छोड़की एक दिन डेली यहां पर सफाई होती बड़ फिर भी उनका काम है कि गंदगी करना